नमस्कार, स्वागत है झारखंड की फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर, झारखंड में नई सरकार, एक बार फिर hemant soren ने ली सीएम पद की शपथ। झारखंड मुक्ति मोर्चा नेता hemant soren ने गुरुवार को तीसरी बार झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। बता दें कि 24 साल के झारखंड की राजनीति में वे तीसरे सीएम बन पाने में कामयाब हुए हैं। hemant soren को पाँच दिन पहले ही जमानत मिली थी। बता दें कि hemant soren ने तीसरी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ लेकर पूर्व मुख्यमंत्री अर्जुन मुंडा व शिबू सोरेन की बराबर कर यहाँ बराबरी कर ली है। इससे पहले ये दोनों नेता भी तीन तीन बार झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ले चुके हैं। बता दें कि झारखंड में वर्ष 2024 के अंत में विधानसभा के चुनाव संपन्न होने हैं। इससे पहले सूबे की सियासत में नया मोड़ देखने को मिला है। पाँच जुलाई को शपथ लेंगे झारखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। नवनियुक्त justice doctor B R Sarangi पाँच जुलाई को झारखंड उच्च न्यायालय के नए चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ग्रहण करेंगे। राज्यपाल उन्हें पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाएंगे। शपथ ग्रहण समारोह राजभवन में सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट में होगा। बता दें कि झारखंड उच्च न्यायालय के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा की सेवानिवृत्ति के दौरान उपरांत उड़ीसा हाईकोर्ट के senior justice doctor B R Sarangi को झारखंड हाईकोर्ट का चीफ जस्टिस जी हाँ जस्टिस नियुक्त किया गया है। बता दें कि राष्ट्रपति ने इसकी मंजूरी दी है। पूर्व में सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने justice doctor B R Sarangi के नाम के अनुशंसा केंद्र सरकार से की थी। Justice doctor B R Sarangi 20 जून 2013 को उड़ीसा उच्च न्यायालय के जस्टिस बने थे। इससे पहले लगभग 27 वर्षों तक उड़ीसा हाईकोर्ट एवं सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने प्रैक्टिस की थी। मोराबादी में रोके गए राजभवन घेराव करने जा रहे सहायक पुलिसकर्मी। अपने विभिन्न मांगों को लेकर राजभवन घेराव करने जा रहे सहायक पुलिसकर्मियों को पुलिस ने मोराबादी मैदान में ही रोक दिया। बता दें कि अपनी विभिन्न मांगों के समर्थन में सहायक पुलिसकर्मी लगातार मोराबादी मैदान में आंदोलन कर रहे हैं। खबरों की माने तो गुरुवार को मोराबादी मैदान से राजभवन घेराव करने के लिए निकले थे। इसके बाद सभी सहायक पुलिसकर्मी सड़क पर ही बैठ गए। बता दें कि 2300 सहायक पुलिसकर्मियों ने विभिन्न मांगों को लेकर गत 2 जुलाई से झारखंड की राजधानी रांची के मोराबादी मैदान स्टेज के समीप अनिश्चितकालीन धरना शुरू किया था। आंदोलन के पहले दो दिनों तक सहायक पुलिसकर्मियों ने काला बिल्ला लगाकर विरोध किया। इसके बाद 1 जुलाई को जिला के सहायक पुलिसकर्मी सामूहिक अवकाश पर रहे। फिर 2 जुलाई से अनिश्चितकालीन धरना शुरू कर दिया। 4 जुलाई को राजभवन का घेराव करना था।
मुख्यमंत्री hemant soren ने कहा, साजिश करके जेल भेजा गया था, लंबी लड़ाई लड़कर हूं आपके सामने। झारखंड के तेरहवें सीएम के रूप में शपथ ग्रहण के साथ ही hemant soren ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक वीडियो संदेश जारी कर कहा है कि उनकी सरकार रुके हुए विकास कार्यों को गति देगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि आज मैं पुनः आपके सामने हूं। 2019 में आप सब लोगों ने मुझे राज्य को एक दिशा देने के लिए आपकी सेवा करने का मौका दिया था, लेकिन षड्यंत्रकारियों को यह पचा नहीं कि एक आदिवासी नौजवान इतने ऊंचे पद पर रहे। अंततः 31 जनवरी को इन लोगों ने बेबुनियाद आरोपों पर झूठे मुकदमे बनाकर मुझे मुख्यमंत्री के पद से हटने के लिए मजबूर कर दिया। पाँच महीने तक इन लोगों ने मुझे अलग अलग तरीके से लंबे समय तक जेल में रखने का प्रयास किया। हमने भी कानूनी लड़ाई का रास्ता चुना। सोरेन ने जनता का आभार करते हुए कहा कि सड़कों पर अपने हमें, जी हाँ, आपने हमें भरपूर सहयोग दिया। अंततः न्याय के आदेश के अनुरूप आपके बीच हूँ। झारखंड में अगले पाँच दिन बाद धीमा पड़ सकता है मानसून। झारखंड की राजधानी रांची में अगले दो दिन मानसून के घने बादल छाए रहेंगे। खबर है कि इस दौरान रुक रुक कर हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश की संभावना है। मौसम पूर्वानुमान के अनुसार पाँच दिन के बाद मानसून के बादल हल्के होंगे और बारिश में कमी आ सकती है। बता दें कि झारखंड के 21 जिलों में बारिश की कमी ज़्यादा है। बारिश से मौसम ठंडा है। अधिकतम तापमान सामान्य से पाँच डिग्री तक नीचे आ गया है। खबरों की माने तो मध्य प्रदेश से लेकर मणिपुर तक कई छोटे लो प्रेशर टर्फ कायम है। इस कारण अगले 24 घंटों के दौरान उत्तरी भागों में कहीं-कहीं भारी बारिश होने का येलो अलर्ट जारी किया गया है। इस दौरान झारखंड के सभी हिस्सों पर मानसून एक्टिव रहेगा। जेएसएससी ने निकाली फील्ड वर्कर के 500 पदों पर भर्ती। जेएसएससी यानी झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर झारखंड फील्ड वर्कर प्रतियोगी परीक्षा के लिए अधिसूचना जारी कर दी है। आयोग राज्य भर में स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा और परिवार कल्याण विभाग में फील्ड वर्कर के कुल 510 पदों पर भर्ती करने की तैयारी में है। जेएसएससी फील्ड वर्कर भर्ती 2024 के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया 1 अगस्त 2024 से शुरू होगी। ऑनलाइन आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि 31 अगस्त 2024 है। बता दें कि जेएसएससी फील्ड वर्कर भर्ती अभियान के बारे में पात्रता, आयु सीमा, आवेदन और चयन प्रक्रिया, वेतन और अन्य डिटेल्स सहित सभी विवरण जहां जेएसएससी की वेबसाइट पर देखा जा सकता है। बता दें कि जेएसएससी ने झारखंड फील्ड वर्कर प्रतियोगी परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन कार्यक्रम सहित विस्तृत अधिसूचना अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर अपलोड कर दी है।
जल्द जारी होगी नीट पीजी की नई date sheet. National Board of Examination in Medical Sciences यानी N M B E M S E सप्ताह नीट पीजी 2024 परीक्षा की नई डेट शीट जारी कर सकता है। खबरों की माने तो परीक्षा अगस्त के मध्य में आयोजित की जाएगी और डेट शीट की घोषणा जल्द ही की जाएगी। डेट शीट जारी होने के बाद नीट पीजी 2024 परीक्षा डेट शीट की आधिकारिक notification N A T board dot edu dot I N पर उपलब्ध होगी। उम्मीदवार जो भी इन परीक्षा के लिए शामिल हो रहे हैं वे डायरेक्ट एन जी हाँ N A T B O A R D dot E D U dot I N slash के ज़रिए नीट पीजी 2024 परीक्षा की डेट शीट चेक कर सकते हैं। नीट पीजी 2024 परीक्षा प्रथम 23 जून के लिए निर्धारित थी, लेकिन स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने इसे स्थगित कर दिया था। बता दें कि देश में प्रतियोगी परीक्षाओं की निष्ठा के खिलाफ आरोपों के बीच एहतियात के तौर पर परीक्षा स्थगित कर दी गई थी। भारी बारिश से भीगेंगे देश के 32 राज्य। देश में पूर्व से लेकर उत्तर पश्चिम तक अधिकतर भागों में मानसूनी बारिश हो रही है। पहाड़ी राज्यों में अलग अलग इलाकों पर बारिश हुई। देश की राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली और आसपास के इलाकों के साथ मध्य भारत के कुछ हिस्सों में हल्की तो कहीं पर ज़्यादा बारिश दर्ज की गई। इससे लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत मिली है। पूर्वोत्तर भारत के असम में तो बारिश ने कहर बरपा दिया है। यहाँ पर इतनी बारिश हुई कि ब्रह्मपुत्र नदी का जल स्तर बढ़ गया और राज्य के लोग बाढ़ का सामना कर रहे हैं। राज्य के 28 जिलों में 11.5 लाख से ज़्यादा लोगों पर प्रभाव पड़ा है। मणिपुर में भी स्कूल और कॉलेजों को गुरुवार तक के लिए क्लोज कर दिया गया। आईएमडी ने 7 जुलाई तक 32 राज्यों के अलग अलग इलाकों में ज़्यादा बारिश का अलर्ट जारी किया है। बता दें कि ब्रह्मपुत्र नदी का जलस्तर बढ़ने से काजीरंगा नेशनल पार्क भी पानी में डूब गया है। वहां जंगली जानवर तैर रहे हैं। कई लोग जंगल से सटे नेशनल हाईवे पर भी चढ़ गए हैं। काजीरंगा में 233 कैंपों में से बासठ पानी में डूब गए हैं। नौकरी करने वालों को बजट में मिल सकता है बड़ा तोहफा। मोदी सरकार 3.0 अपना पूर्ण बजट पेश करने जा रही है। इस बजट में निर्मला सीतारमन से हर किसी को उम्मीद है और उम्मीद भी ऐसी कि लोगों को हर मोड़ पर कुछ ना कुछ चाहिए। ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि सरकार पीएफ खाताधारकों को बड़ा गिफ्ट दे सकती है और इसके तहत सैलरी लिमिट में इजाफा हो सकता है।
मीडिया की खबरों को माने तो कर्मचारी भविष्य निधि संगठन कर्मचारियों की सैलरी लिमिट में इजाफा कर सकता है। केंद्रीय वित्त मंत्रालय एक दशक तक इस लिमिट को पंद्रह हज़ार रुपये रखने के बाद अब भविष्य निधि की सीमा को बढ़ाने पर विचार कर सकता है। ऐसी संभावना जताई जा रही है कि सरकार इस लिमिट को बढ़ाकर अब पच्चीस हज़ार रुपये कर सकती है और इसे लेकर श्रम और रोजगार मंत्रालय ने प्रपोजल तैयार कर लिया है। केंद्र ने कर्मचारी भविष्य निधि के तहत अंशदान की अधिकतम सीमा में आखिरी बार 1 सितंबर 2014 में संशोधन करते हुए इसे बढ़ाया था, जबकि ये छः हज़ार पाँच सौ रुपये थी। बैंक में नौकरी करने का सुनहरा मौका, स्टेट बैंक में निकली ऑफिसर पद पर बम्पर भर्तियाँ। अगर आप बैंक में नौकरी की तलाश में हैं तो आप एसबीआई की इन नौकरियों के लिए आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि तीन जुलाई से रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है और आवेदन करने की अंतिम तिथि 24 जुलाई 2024 है। बता दें कि अंतिम तिथि से पहले बताए गए प्रारूप में फॉर्म भरें, इसके बाद आपको ये मौका नहीं मिलेगा। बता दें कि इस भर्ती अभियान के माध्यम से भारतीय स्टेट बैंक में कुल 16 पदों पर भर्ती की जाएगी। उनका विवरण बता दें कि सीनियर वाइस प्रेसिडेंट के दो पद, असिस्टेंट वाइस प्रेसिडेंट के तीन पद, मैनेजर के चार पद और डिप्टी मैनेजर के सात पद भरे जाएंगे।